राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब हमारे यूट्यूब चैनल के अश्री राधी कृष्णा सिंगार में आपका स्वागत है दोस्तों आज बैसाक पोणिमा है इसे बुद्धु पोणिमा भी कहते हैं आज की पोणिमा का महत्व इसलिए भी और जादा बढ़ गया है क्योंकि 502 साल बाद सम सब तक योग बन रहा है यह योग बहुत ही शुब माना जाता है सास्तों के अनुसार पोणिमा के दिन भगवान विश्णू माता लक्षमे चंद्र देव की पूजा करने से स्धन बैभव सुक सम्रिध्धी की प्राप्ति होती है आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे पूणिमा की रात को करने से जीवन की तमाम परिशानियों से छुटकारा मिल जाता है उपाय करने से पहले आप पूणिमा के दिन इन कुछ खास बातों का विशेश ज्यान रखें पूणिमा के दिन घर में साफ सफाई का विशेश ज्यान रखें क्योंकि माता लक्षमी को साफ सफाई बेहत प्रिय होती है पूणिमा के दिन किसी से बात विवात लड़ाई जगडे ना करें पूर्णिमा के दिन मास मदिरा का सेवन ना करें साथ विभोजन करें प्यार लेसन अंडा ना बनाएं पूर्णिमा की रात को साफ कपड़े पहन लें फिर पांस दीपक ले लें दीपक मिट्टी या आटे के कैसे भी ले सकते हैं दीपकों में रूई की बाती लगा ले फिर दीपकों में सुध देशी घी भर ले अगर सुध देशी घी ना हो तो मीठा तेल भर ले मीठा तेल तिल के तेल को कहते हैं तिल का तेल भी आप भर सकते हैं फिर इन दीपकों को एक थाल में रख लें और अपने मंदिर में माता लक्षमी के आगे रख दें और आसन बिछा कर बैठ जाएं सारे दीपक चला लें और माता लक्षमी को हल्दी कुमकुम से टीका करें फिर पांचों दीपकों में थोड़ी थोड़ी कुमकुम डाल दें उसके बाद माता लक्षमी की पांचों दीपकों से आरती उतारें उसके बाद 21 बाद चैमा लक्ष्मी चैमा लक्ष्मी का जाब करें उसके बाद एक दीपक को मंदिर में ही रहने दें और चारों दीपक ठाल में उठा लें फिर एक दीपक अपने घर के उत्ता पूर्व दिशा में साफ इस्थान पर रख दें फिर एक दीपक आप अपने रसोई घर में रखें याद रखें कि साफ इस्थान पर ही दीपक रखें एक दीपक ले जाकर तुलसाजी के आगे रखें और हाद चोड़ कर तुलसाजी मया से प्राफना करें आपकी सारी समस्याओं को दूर करने की तुलसाजी मैया से प्रात्ना करें फिर एक दीपक ले जाकर अपने घर के मुख्य द्वार पर रखतें सभी दीपक रखते वक्त मन में जैमा लक्ष्मी जैमा लक्ष्मी का चाप करते रहें मंदिर में पूर्मा की रात को दीपक भागवान विश्णु जी और माता लक्ष्मी जी के लिए जलाया जाता है इससे भागवान जी की करपा और आश्रवाद प्राप्त होता है और जीवन की सभी परेशानियों का अंत होता है घर के उत्तर पूर्वे दिशा में माता लक्ष्मी का बास माना जाता है इसलिए उत्तर पूर्वे दिशा में पूर्मा की रात को दीपक जलाने से घर में धंधानने बना रहता है और माता लक्ष्मी की करपा होती है माता लक्ष्मी का घर में बास होता है रसोई घर में माता अन्न फूर्णा का बास माना जाता है और रसोई घर को घर में मंदिर के बास सबसे पवित्र इस्थान माना चाता है रसोई में दीपक जलाने से घर अन्न और धन्न से भरा रहता है तुलसा जी के सामने दीपक इसलिए जलाया जाता है क्योंकि तुलसा जी की फूजा के वेना पूर्मा पर भगवान बिश्णु जी और मातल लक्ष्मी जी की पूजा अधूरी मानी चाती है और तुलसा जी में सभी देवी देपताओं का भगवान विश्णु जी माता लक्ष्मी जी का साक्षात पास होता है घर के मुख्य द्वार पर दीपक पूर्मा की रात को इसलिए जलाया जाता है जिससे घर में कोई भी नकारात्मक शक्ती घर में प्रवेश ना कर पाए और माता लक्ष्मी जी को आम अंत्रित करने के लिए भी पूर्मा की रात को घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाया जाता है इन पांच जगों पर पूर्मा की रात को दीपक जलाने से भगवान पिश्णु जी और माता लक्ष्मी जी की क्रपा और आशिवार प्राप्त ह होता है जीवन की सभी परिशानियों का अंत हो जाता है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हुए तो लाइक करना ना भूले हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रस्तदारों में जादा से जादा शेयर करें जिससे भैभी इसका लाब उठा सकें और हमारी और वीडियो के लिए हमारी चैनल केस्ति रादिकिष्णा चिंगार को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स फर वाचिंग राधी राधी